नमस्कार, MNS News Live में आप सबी दर्शोकों का स्वागत है आगरा में बेकागु जंगरत बस यमुन एक्स्प्रेस वे में गिरी 29 लोगों की मौत आगरा के थाना एदामपूर शेतर के पास यमुन एक्सप्रेस वे पर सोमार की तड़के एक बड़े सरक हास्से में 29 लोगों की मौत हो गई जबकि 17 लोग घायर है थाना एदामपूर शेतर के जहना नाले के पास हुआ है जब अवर डिपो की जनरल बस एक्सप्रेस स्वे की रेलिंग तोड़ते हुए 50 फिट गहरे नाले में जा गिरी हास्से के बड़ बस में 44 लोग सबार थे अभी तक 19 लोगों का श्रव निकाला जा चुका है और बचा अभियान अभी रोग दिया गया है हालकि गोता को और अभी भी नाले में लोगों की टलाज के लिए जूटे है अभी तक हास्से की वज़ा का पता नहीं चल सका है बता रही कि बस लखनों से गाजिया बार जा रही कि मौके पर डियम और स्स्पी के साथ तमाँ आला ओफिसर भी मौजूद है स्स्पी बड़ बुलु कुमान ने बता है कि लखनों से दिल्ली की दरफ जा रही बस यहुना एक्सप्रेस वेर की रेलिंग से तोड़ते हुए नाले में जागिरी इस हास्से में अभी तक 17 लोगों को निकाल लगाया है लोगों के सामवनों से मृत्यों की शिरक्त करने की कोशिश की जा रही है आगरा के जिल्द अधिकारी एंजी रवी कुमान ने बताया कि इस हास्ते में राहत बचाओ पूरा हो चुका है उन्होंने बताया कि नाले में पानी होने की वज़े से मौतों का आखरा जादा है मुख्यमंद्री योगी अधितनाथ ने मुरुत्यों के परेजरन को 55 लाख रुपए मुआफजा देने का ऐलान किया है साथ ही इस बिश्वन सड़क हास्ते का सग्यान लेते हुए मुख्यमंद्री योगी अधितनाथ ने भी अधिकारियों राहत बचाओ कारिया में तेजी लेने का निदेश दिया है उन्होंने कहा कि हाईलों को समूचित इलाज कराया आजाए MNS News लाइक भी खबर देखने के लिए आज शी प्ले स्टोर से MNS इंदी आप डाउंड़ोड कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब केजिए साथी बेल आइकन को प्रेस कीजिए दने हो